नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। NITI Aayog की पहली Delta ranking में Jamui देश का दूसरा श्रेष्ठ जिला बना। बिहार में बड़े पैमाने पर दारोगा का इंस्पेक्टर में हुआ प्रमोशन। बीपीएससी अड़सठवीं का इंटरव्यू 8 जनवरी से। पटना न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन तिथि घोषित। टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर युवराज सिंह का आज है जन्मदिन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NITI Aayog की पहली Delta ranking में Jamui देश का दूसरा श्रेष्ठ जिला बना। NITI Aayog के द्वारा आकांक्षी प्रखंड प्रोग्राम की पहली Delta ranking जारी कर दी गई है, जिसके तहत जोन छह में शामिल पूर्वी भारत में बिहार के सिवान जिले के अंदर प्रखंड को शीर्ष स्थान मिला है, जबकि आकांक्षी जिला प्रोग्राम के तहत Jamui देश का दूसरा श्रेष्ठ जिला बना है। मालूम हो कि आयोग के मापदंड पर पूरे देश के आकांक्षी प्रखंडों में बिहार के इकसठ प्रखंड शामिल किए गए हैं। वहीं इस प्रोग्राम के तहत इसमें बिहार के तेरह जिले भी शामिल हैं। बता दें कि पूर्वी जोन में बिहार के साथ साथ झारखंड के दुमका जिला के रामगढ़ प्रखंड को दूसरा स्थान दिया गया है। वहीं इस रैंकिंग के सभी श्रेणियों में शीर्ष रैंक वाले प्रखंड को एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए और दूसरे रैंक के लिए एक करोड़ रुपए पुरस्कार के रूप में देकर सम्मानित किया जाएगा। Bihar Board मैट्रिक की परीक्षा में विद्यार्थी बढ़े, इंटर में घटे। Bihar Board के अनुसार वर्ष 2024 में होने वाली मैट्रिक परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या बढ़ेगी, तो वहीं इंटर की परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या घटेगी। बता दें कि बोर्ड के अनुसार इस बार मैट्रिक परीक्षा में चौरासी हजार अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे, यानी कि मैट्रिक की बोर्ड की परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या सोलह लाख चौरानवे हजार पाँच सौ चौसठ होगी, जबकि वर्ष 2023 में इस परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या उन्नीस लाख दस हजार छह सौ संतावन थी। वहीं दूसरी ओर वर्ष 2024 में होने वाले इंटर बोर्ड की परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या वर्ष 2023 के तुलना में घटने वाली है। इस बार इस परीक्षा में शामिल होने के लिए तेरह लाख चार हजार परीक्षार्थियों के द्वारा आवेदन किया गया। वहीं वर्ष 2023 में यह संख्या तेरह लाख अठारह हजार चार सौ उनतालीस थी। रेलवे ने शुरू की चार वन वे special train. मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Virendra Kumar के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से North East से बरौनी हाजीपुर पाटलिपुत्र डीडीयू के रास्ते चार वन वे स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। ऐसे में जिन चार स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है उनमें गाड़ी संख्या शून्य पाँच छह सात नौ Guwahati Udhna one way special, गाड़ी संख्या शून्य पाँच आठ सात सात Rangapara north Rani Kamlapati one way special train, गाड़ी संख्या शून्य पाँच सात नौ नौ new Jalpaiguri Delhi one way special train और गाड़ी संख्या Dibrugarh Vadodara one way special train के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि इनमें से दो ट्रेनों का परिचालन आज यानी कि 12 दिसंबर से शुरू हो चुका है, तो वहीं दो ट्रेनों का परिचालन 15 दिसंबर और 16 दिसंबर से शुरू होगा।
बिहार में बड़े पैमाने पर दारोगा का इंस्पेक्टर में हुआ प्रमोशन। नए साल से पहले बिहार सरकार के द्वारा पुलिस कर्मियों को एक बड़ी सौगात दे दी गई है। बता दें कि बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि सरकार के द्वारा वरीयता के आधार पर बिहार के कुल 905 दारोगा को इंस्पेक्टर में प्रमोशन दिया गया है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार जिन पुलिसकर्मियों को प्रमोशन दिया गया है उनमें से कुछ के नाम अजीत कुमार सिंह, मनोज कुमार, मोतीलाल, विजय कुमार भारती, रविंद्र प्रसाद, विजय कुमार सिंह, नवीन कुमार, बुद्धदेव राम, अंबिका प्रसाद, देवेंद्र कुमार, शशि कपूर पासवान, मनु प्रसाद, मोहम्मद फजुल्लाह, सैफ अहमद खान, संजीव कुमार, राशिद परवेज, अवधेश कुमार राय, शेखर प्रसाद, उमेश कुमार, मनोज कुमार सिंह, असगर इमाम, संजय कुमार नाम शामिल है। बिहार में दूसरे राज्य की गाड़ियों से शराब तस्करी पर पटना हाईकोर्ट सख्त। पटना हाईकोर्ट के न्यायाधीश की एकल पीठ के द्वारा सीताराम शाह उर्फ सीताराम शाह की ओर से दायर अग्रिम जमानत याचिका पर सुनवाई के बाद याचिकाकर्ता को जमानत पर रिहा किए जाने के बाद राज्य के बाहर निबंधित हुए गाड़ियों से की जा रही शराब की तस्करी को गंभीरता से लेते हुए राज्य के मुख्य सचिव को इस मामले में बड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही कोर्ट के द्वारा मुख्य सचिव से कहा गया कि उत्पाद अधिकारियों, पुलिस अधिकारियों और जिला मजिस्ट्रेटों को देश के किसी अन्य राज्यों में विशेष प्रशिक्षण देने के लिए भेजने की भी व्यवस्था करें ताकि शराब माफिया की तस्करी से राज्य की अर्थव्यवस्था को चौपट होने से रोका जा सके। कोर्ट के द्वारा राज्य के मुख्य सचिव को आदेश देते हुए कहा गया है कि वे प्रतिदिन अधिकारियों को फिर से समझाने की कोशिश करें। पीएम आयुष्मान भारत योजना में बिहार में हुआ घपला। सीएजी यानी कि controller and auditor general of India की रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि देश के गरीब तबके के लोगों को महंगे इलाज की सुविधा दिलाने के लिए केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के द्वारा शुरू किए गए आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में बिहार में बड़े पैमाने पर खेल किया गया है। दरअसल इस रिपोर्ट से यह जानकारी मिली है कि बिहार में प्रदूषण और फायर सेफ्टी के दस्तावेज नहीं देने वाले अस्पतालों को भी आयुष्मान कार्ड से इलाज का लाइसेंस दे दिया गया है। ऐसे में बिहार स्वास्थ्य सुरक्षा समिति के प्रशासनिक पदाधिकारी के द्वारा इन आपत्तियों के निराकरण के लिए कहा गया है। राज्य सरकार के द्वारा सभी जिलों के सीएस को अस्पताल खोलने या आयुष्मान योजना का लाइसेंस देने से पहले फायर सेफ्टी, प्रदूषण और बायो वेस्ट निष्पादन का सर्टिफिकेट जमा कराने का निर्देश दिया गया है और बिना सर्टिफिकेट जमा कराए अस्पतालों को लाइसेंस देने से मना किया गया है। बीपीएससी अड़सठवीं का इंटरव्यू 8 जनवरी से। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी अड़सठवीं के इंटरव्यू में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आयोग की ओर से बीपीएससी अड़सठवीं के लिए एक अहम नोटिस जारी की गई है, जिसके तहत बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा के लिए इंटरव्यू का आयोजन 8 जनवरी से किया जाएगा, जो कि 14 जनवरी तक जारी रहेगा। बता दें कि यह इंटरव्यू बीपीएससी कार्यालय में लिया जाएगा। मालूम हो कि इस इंटरव्यू का आयोजन दो शिफ्ट में किया जाएगा, जिसमें सबसे पहली शिफ्ट का आयोजन सुबह साढ़े नौ बजे और दूसरी शिफ्ट का आयोजन दोपहर दो बजे से किया जाना है। सभी उम्मीदवारों के इंटरव्यू पत्र इंटरव्यू प्रारंभ होने की तिथि के एक सप्ताह पहले से आयोग के website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर उपलब्ध रहेंगे। गंगा पथ पर लहराएगा 100 फीट ऊंचा हाई मास्ट तिरंगा। रिवर डेवलपमेंट के तहत दिग्घा गोलंबर से लेकर एएन सिन्हा पथ तक के गंगा पथ का विकास किया जाएगा। बता दें कि इस योजना के तहत पूरे गंगा पथ पर बिहार के इतिहास और सांस्कृतिक झलकियां के माध्यम से दर्शाई जाएगी और साथ ही 100 फीट ऊंचा हाई मास्ट तिरंगा और 40 फीट याचनी लगाई जाएगी। मालूम हो कि यह फैसला पटना स्मार्ट सिटी के चेयरमैन संतोष कुमार मल की अध्यक्षता में हुए उनतीसवीं निदेशक मंडल की बैठक में लिया गया। वहीं इस दौरान यह भी फैसला लिया गया कि मौर्य लोक परिसर में बिहार का पहला automated multi level car parking का भी निर्माण किया जाएगा, जिसमें 150 कार पार्किंग की व्यवस्था होगी। वहीं इसके अलावा लंदन आई के तरह पटना आई का निर्माण भी किया जाएगा। बांस घाट पर भी कई काम किए जाएंगे। बिहार में हो रहा भव्य सिया पिया विवाहोत्सव की तैयारी। सत्रह दिसंबर को विवाह पंचमी के मौके पर श्री सीता पिया महोत्सव को लेकर बिहार की राजधानी पटना के मोकामा में भव्य तैयारियां की जा रही है। बता दें कि मोकामा में होने वाला यह विवाह महोत्सव नव दिवसीय होगा, जिसमें जगत गुरु शंकराचार्य भी शामिल होंगे। मालूम हो कि इसकी शुरुआत कल यानी कि तेरह दिसंबर से कलश यात्रा एवं नगर भ्रमण से हो रही है। वहीं सत्रह दिसंबर को श्री राम विवाह बारात निकलेगी। बता दें कि इस दौरान प्रतिदिन मोकामा के लक्ष्मी नारायण मां गंगा मंदिर तीर्थ क्षेत्र श्री सूर्य नारायण मंदिर के पास होने वाले इस नौ दिवसीय महोत्सव में दोपहर दो बजे से शाम पाँच बजे तक कथा का आयोजन किया जाएगा और फिर शाम छह बजे से सात बजे तक बनारस के पुरोहितों द्वारा गंगा आरती की जाएगी। इसके बाद शाम सात से रात दस बजे तक रामलीला का आयोजन किया जाएगा। हाजीपुर से पटना आना जाना लोगों को हुआ आसान। नए वर्ष से पहले हाजीपुर से पटना आने जाने वाले लोगों को आसान होने वाला है। बता दें कि हाजीपुर के लोगों को करीब 10 किलोमीटर लंबी बाईपास सड़क का तोहफा मिला है, जो आधा दर्जन से अधिक पंचायतों के लोगों को लाभ मिलेगा। बता दें कि हाजीपुर पटना मुख्य मार्ग स्थित टोल प्लाजा से धोबघट्टी तक वाया नवादा चौक, हिलालपुर और शुभोई तक के लिए नया बाईपास बनकर तैयार हो गया है और बीते दिन इसके हाजीपुर से भाजपा के विधायक अवधेश सिंह के द्वारा उद्घाटन भी कर दिया गया। मालूम हो कि इस नए बाईपास के निर्माण में पथ निर्माण विभाग की उन्नीस करोड़ उनतालीस लाख की राशि खर्च हुई है। हालांकि इस बाईपास के निर्माण होने से अब हाजीपुर और पटना से महनार, हाजीपुर पटना से महुआ और हाजीपुर पटना से मुजफ्फरपुर जाने वाले लोगों को सुविधा मिलेगी। पटना न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन तिथि घोषित। पटना न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन तिथि को घोषित कर दी गई है। ऐसे में इस वंदे भारत ट्रेन का परिचालन 17 दिसंबर से शुरू होने वाला है। बता दें कि इस ट्रेन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाकर किया जाएगा। मालूम हो कि सत्रह दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाकर कई वंदे भारत ट्रेनों को रवाना किया जाने वाला है, जिसमें से एक Vande Bharat train Patna new Jalpaiguri Vande Bharat express भी शामिल है। मालूम हो कि इस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत होने से पटना और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच की कुल दूरी चार सौ इकहत्तर किलोमीटर को सात घंटे में पूरी कर ली जाएगी। कटिहार रेल डिवीजन के वरीय अधिकारियों के अनुसार एक दो दिन से के अंदर वंदे भारत की नई रैक पहुंच जाएगी। हालांकि अब तक रेलवे बोर्ड की ओर से प्रस्ताव को अंतिम रूप देना और फाइनल समय सारणी तय करना शेष है।
तेरह दिसंबर को शिविर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कार्यक्रम। बिहार के मुख्यमंत्री कल यानी कि तेरह दिसंबर को बिहार के शिविर जाने वाले हैं, जहां वो कई योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन करेंगे। ऐसे में सीएम नीतीश के आगमन को लेकर वहां तैयारियां तेज कर दी गई है। मालूम हो कि इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार के प्रयास से बरसों से उपेक्षित जिले के एकमात्र ऐतिहासिक और पौराणिक स्थल देकुली धाम का जीर्णोद्धार कार्य का शिलान्यास किया जाएगा और साथ ही देकुली धाम में बाबा भुवनेश्वर नाथ महादेव की पूजा अर्चना की जाएगी। इसके साथ ही सीएम नीतीश के द्वारा रसीदपुर बस स्टैंड का शिलान्यास, जगदीश नंदन पथ को जल जमाव से मुक्ति दिलाने के लिए बुडको से तैयार किए जाने वाले ड्रेनेज सिस्टम कार्य का शिलान्यास और पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय रघुनाथ झा की प्रतिमा का अनावरण समाहरणालय परिसर में किया जाएगा। बीजेपी को लेकर जीतन राम मांझी का बयान, नीतीश लालू पर बोला हमला। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा बिहार में शराबबंदी को लेकर बीजेपी के खिलाफ बयान देते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को बड़ी बात कह दी गई है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार काम के बल पर नहीं बल्कि स्टंट के दम पर चुनाव जीतते हैं। नीतीश महिलाओं पर अभद्र टिप्पणी और अति पिछड़ों को लेकर अपने विचार को लेकर फंस गए हैं, जब उन्हें पता है कि चौदहवीं वित्त आयोग, रघुराज राजन कमेटी और NITI Aayog ने साफ कर दिया है कि विशेष राज्य का दर्जा का कंसेप्ट सही नहीं है, इसे नहीं लाना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने शराबबंदी को लेकर कहा कि बीजेपी का अपना स्टैंड है, लेकिन हम बिहार में शराबबंदी नहीं रहने देंगे, इससे गरीबों का नुकसान होता है। अगर यहाँ शराबबंदी रहेगी भी तो गुजरात पैटर्न पर रहेगी। टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर युवराज सिंह का आज है जन्मदिन। आज यानी कि 12 नवंबर को टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर युवराज सिंह 42 साल के हो चुके हैं। मालूम हो कि युवराज सिंह का करियर काफी उतार चढ़ाव से भरा हुआ रहा। बता दें कि युवराज सिंह के द्वारा अपने दम पर भारतीय टीम को कई बार जीत दिलाई गई है। 2007 में हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में युवराज सिंह ने इंग्लैंड के खिलाफ तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड के एक ही ओवर में छह छक्के लगाए थे, जबकि दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप में युवी प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुने गए थे। मगर दो हज़ार ग्यारह का वर्ल्ड कप उनके लिए काफी दर्द भरा था। दरअसल दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप के दौरान युवराज सिंह कैंसर की गिरफ्त में आ गए थे। युवी को कैंसर के इलाज के लिए बोस्टन जाना पड़ा था। एक साल से ज्यादा समय तक कैंसर की जंग में युवराज को आखिरकार जीत मिली थी। युवराज सिंह ने 304 वनडे इंटरनेशनल खेले, जिसमें उन्होंने 8701 रन बनाए। 40 टेस्ट मैचों में युवराज ने कुल 1900 रन बनाए। अंठावन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में युवराज के बल्ले से एक हजार एक सौ सतहत्तर रन निकले। बाएं हाथ के स्पिनर युवराज ने टेस्ट में 9, वनडे में 111 और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 28 विकेट अपने नाम किए। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, NITI Aayog की पहली Delta ranking में देश का दूसरा श्रेष्ठ जिला कौन सा है? Option A Patna, option B Jamui, option C Gaya, option D Arwal.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी Jamui. अगला सवाल, बिहार में कितने दारोगा का इंस्पेक्टर में प्रमोशन हुआ है? Option A 800, option B 850, option C 900, option D 905। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 905। अगला सवाल, बीपीएससी अड़सठवीं का इंटरव्यू कब तक चलने वाला है? ऑप्शन ए 8 जनवरी, ऑप्शन बी 10 जनवरी, ऑप्शन सी 14 जनवरी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 14 जनवरी। अगला सवाल, पटना न्यू जलपाईगुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन कब से शुरू होने वाला है? ऑप्शन ए 17 दिसंबर, ऑप्शन बी 20 दिसंबर, ऑप्शन सी 14 जनवरी, ऑप्शन डी 20 जनवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 17 दिसंबर। अगला सवाल, युवराज सिंह ने कितने वनडे इंटरनेशनल मैच खेले हैं? ऑप्शन ए 40, ऑप्शन बी अंठावन, ऑप्शन सी 304, ऑप्शन डी 111। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 304। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, नुनू गोलू कुमार, सिकंदर कुमार, बिट्टू कुमार, संजीत कुमार, प्रिंस पासवान, आर एस अमरीश कुमार, रोहित कुमार सिंह, बजरंगी कुमार, प्रमुदित कुमार, धीरज कुमार, रवि कुमार राम, धर्मेंद्र पासवान, कौशल यादव, रोहित कुमार सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह के जन्मदिन पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूले। धन्यवाद।